नमस्कार आप देख रहे हैं MP तक मैं हूँ आपके साथ कांग्श ठाकुर मध्य प्रदेश में निकाय चुनाव हैं कॉंग्रेस बीजेपी ने उमिद्वारों के नामों की घोशना कर दी है पिर वो चाहे महापौर प्रत्याशी हो या फिर पार्शत प्रत्याशी और इसी के साथ कॉंग्रेस और बीजेपी की मुश्किले बढ़ती हुई दिखाई दे रहे हैं क्योंकि कई सारे जो नेता हैं वो बागी हो गए हैं यह पूरा मामला क्या है कौन इस्तीफा दे सकता है कौन नहीं दे सकता है आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको कुक्कु FM के बारे में जानकारी दे देते हैं कुक्कु FM जो है वो एक खास ओफर MP तक के दर्शकों के लिए लेकर आया है MPT50 यह कूपन कोड आपको इस्तिमाल करना है और आपको जो है 50% का ओफ कुक्कु FM के सब्सक्रिप्शन पर लगेगा आपको बता दे कि आपने साथ साथ अपने परिवार के साथ औडियो बुक किता या वो कहाणियों का खजाना आपको कुक्कु FM पर मिलेगा, parenting tips मिलेगी साथ ही बच्चों के लिए किस से कहानिया मिलेंगे, अगर आपको राजनीदी के किस सुनने पसंद है तो वो भी मिलेंगे, sports की कहानिया मिलेगे तमाम जो entertainment और पढ़ाय लिखाय से जुड़े भी तम स्क्रिप्शन है उस पर 50% का ओफ आपको मिल जाएगा तो फिर जल्दी कीजे और जल्दी से कुकू FM डाउनलोड कर लीजे तो बात यहाँ पर हो रही थी कॉंग्रेस की मुश्किलों की जो की ग्वालियर चंबल में बढ़ती हुई दिखाई दे रही है अब इस्तिफों की ज अधिक्ष कमलनात को अपने इस तीफे जो है उसकी वो पेशकश कर सकते हैं ग्वालर के साथ ही मुरैना में भी कुछ इस तरीके के हालाज जो है वो दिखाई दे रहे हैं इन तमाम नेताओं का कहना है कि जो लिस्ट जारी हो चुकी है इसमें किसी भी तरीके का फेर बदल नहीं होना चाहिए हमारे सहयोगी सरवेश पुरोहित ने भी इन कॉंग्रेस नेताओं से बात की है अब ऐसी परिस्तिती में अब कोई भी परवर्तन करना पुचेत नहीं है वही आपको बताते कि कमलनात इस पूरे मामले में आक्टिव दिखाई दे रहे हैं कमलनात ने डामेज कंट्रोल की जो जिम्मेदारी है वो दिखविजे सिंग को सौब दी और ये बताया जा रहा है जो सूतर आ रहे हैं उनके मुताबिक कि सुभचो है वो तमाम पार्टी के नेताओं के साथ दिखविजे सिंग मुलाकात करके उन्हें मनाएंगे आपको बता दे कि कॉंग्रिस को उमीद थी कि 2018 की विधानसभा चुनाव की तरह नगरी निकाय चुनाव में भी ग्वालियर चंबल से कॉंग्रिस को बढ़त हासिल होगी लेकिन टिकेट बटवारे के बाद जिस तरीके से नाराजगी और बागी सामने आये हैं उसके बाद अब कॉंग्रिस की नींद उड़ गई है वही यही कारण है कि कॉंग्रेस ने जिला प्रभारियों संभाग प्रभारियों को साइड लाइन कर दिया है और दिग्विजय सिंग को सीधे गुआलियर के रवाना कर दिया है जहां पर वो नाराज नेताओं को मनाने की कोशिश करते दिखाए देंगे उसको रोक पाने में कमलनात कितने काम्याब हो पाते हैं ये तो वक्त ही बताएगा जो भी अपडेट होगा इस पूरे मामले पर वो लगातार MP तक आप तक पहुचाते रहेगा मध्यप्रदेश में होने वाले नगरी निकाय और पंचाय चुनाप से जुड़ी तमाम खबरों ले बने रहेए MP तक के साथ